Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज की वीडियो में हम करने वाले हैं एक ये कॉमन प्रॉब्लम हो सकती है सबके साथ कि autocad के अंदर जब हम काम करते हैं, ये तो हो गया मॉडल स्पेस, जब हम पेपर स्पेस पे जाके काम करते हैं अपने लेआउट पे, और कोई भी लेआउट हम यहाँ पे क्रिएट करते हैं किस तरीके से कि लेआउट पे जाके आप यहाँ पे रेक्टेंगल की हेल्प से एक लेआउट क्रिएट करते हो और यहाँ पे आपका एक लेआउट इस तरीके से आ जाता है। ठीक है, कभी कभी क्या होता है, मान लो हम नॉर्मली किस तरीके से काम करते हैं कि हम इस व्यू पोर्ट पे डबल क्लिक करेंगे और आप अपना मॉडल स्पेस में जाके इस तरीके से काम करोगे। जब आपका काम यहाँ पे हो जाएगा तो आप क्या करते हो, यहाँ पे बाहर यहाँ पे डबल क्लिक कर देते हो तो आप पेपर स्पेस के अंदर आ जाते हो। ठीक है, डबल क्लिक करोगे यहाँ पे तो मॉडल स्पेस पे आ जा रहे हो और बाहर डबल क्लिक करते हो तो इस व्यू पोर्ट से एग्जिट होने के लिए आप पेपर स्पेस पे आप आ रहे हो बहुत इजीली। बट कभी कभी क्या होता है कि जब आप यहाँ पे जूम करते हो और डबल क्लिक कर देते हो यहाँ पे, तो अब आपका यहाँ से बाहर आना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो ये प्रॉब्लम सबके साथ हो सकती है। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि क्या क्या सोल्यूशन इस प्रॉब्लम के हो सकते हैं। तो सबसे पहला सोल्यूशन, जैसे ही आप यहाँ पे गए तो सबसे पहला सोल्यूशन है कमांड की हेल्प से, कि कमांड आपको प्रेस करनी है PS enter, जो आपका पेपर स्पेस की कमांड है। PS enter कर दो तो आप मॉडल स्पेस से पेपर स्पेस पे आ जाओगे। अब आप जूम आउट करोगे तो आपका ये इजीली जूम आउट हो जाएगा। क्लियर है? दूसरा तरीका क्या है, नॉर्मली हम काम कैसे करते हैं कि हम अपने व्यू पोर्ट को ना, जब हमारा हो जाए कि यहाँ पे हमने सेट कर दिया अपने व्यू पोर्ट को, तो हम इसको सिलेक्ट करके लॉक कर देते हैं ताकि एक्सीडेंटली हम इस पर डबल क्लिक करके इसको जूम इन जूम आउट ना कर पाए। अगर आप जूम इन करते हो तो भी आप व्यू पोर्ट के साथ ही जूम इन जूम आउट हो रहा है क्योंकि हमने लॉक कर दिया है। अनलॉक करेंगे हम इसे तो अब हम डबल क्लिक करेंगे तो अंदर वाले मॉडल स्पेस को जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो मैंने बाहर क्लिक करके अब डबल क्लिक कर दिया, अब नहीं हो पा रहा। एक तो तरीका मैंने आपको बताया कि PS enter कर दो। दूसरा तरीका क्या है कि मैं यहीं पे होते हुए इसको लॉक कर दूंगा, बस लॉक करने के बाद जूम आउट करोगे तो आप बाहर आ सकते हो। ये हो गया दूसरा तरीका व्यू पोर्ट से बाहर आने का। ठीक है, अब तीसरा तरीका, अनलॉक है मान लो। तीसरा तरीका ये है कि मान लो मैंने जूम इन करके डबल क्लिक कर दिया, अब आप बाहर नहीं आ पा रहे हो, तो यहाँ पे देखो मॉडल स्पेस लिखा हुआ है, सिंपल आप इस पे क्लिक कर दो तो आपका पेपर स्पेस आ जाएगा, तो आप अब इससे बाहर आ सकते हो। तो ये प्रॉब्लम सबके साथ हो सकती है, तो इस प्रॉब्लम का ये इजी सा सोल्यूशन है, या तो आप PS enter करके बाहर आ जाओ पेपर स्पेस में, या फिर यहाँ पे क्लिक करके, या फिर लॉक करके आप जूम आउट करके बाहर आ सकते हो। तो ये था एक छोटा सा सोल्यूशन, आशा करता हूँ आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको भी ये प्रॉब्लम फेस हो रही है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में आप बता सकते हैं, या फिर autocad से रिलेटेड कोई भी डाउट है आपको तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। तो thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।